नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MATH SIKHO चैनल पे। दोस्तों, Indian navy tradesman mate exam के लिए अति महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों का सेट लाया हूं। इसमें आपको जीके, जीएस और जनरल अवेयरनेस के सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो Indian Navy Tradesman का एग्जाम जो होने वाला है बहुत ही इंपॉर्टेंट, उसके लिए मैं 50 प्रश्न ला रहा हूँ। कितने प्रश्न? टोटल 50 प्रश्न ला रहा हूँ, जिसमें आपको जीके, जनरल नॉलेज के, जनरल साइंस को, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। और जैसा कि आप सभी को पता है कि आपके एग्जाम से 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरल अवेयरनेस के, जीके के, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो हमारा टारगेट रहेगा कि 25 में 25 आपका नंबर कैसे हम लोग लाएं और कैसे आपको 25 में 25 नंबर दिलाएं, ठीक है। और ये सेट 1 है, याद रखिएगा, डेली रात 8 बजे, रात को 8 बजे आपके लिए सेट लाया जा रहा है Indian Navy Tradesman exam के लिए। जब तक आपका एग्जाम खत्म नहीं हो जाता है तब तक ये सेट चलेगा, सेट 1 है। वीडियो को सबसे पहले लाइक जरूर कर दें और वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, ताकि जितने भी आपके दोस्त तैयारी कर रहे हैं सबके पास ये वीडियो पहुंच जाए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले आपका सिलेबस देख लेते हैं कि Indian Navy में सिलेबस क्या क्या है आपके। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग जो है 25 नंबर क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, 25 नंबर के। और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड जो है यहाँ पे, मतलब मैथ जो है 25 नंबर पूछा जाता है, जनरल इंग्लिश 25 नंबर के, और साथ ही साथ जनरल अवेयरनेस जो कि मैं कराने वाला हूँ 25 मार्क्स से पूछे जाते हैं। 50 क्वेश्चन कराऊंगा और आज के वीडियो में आपका कट ऑफ होना चाहिए 31 नंबर। 50 में अगर आपने 31 कर लिया तो समझ जाना कि आप Indian Navy क्वालिफाई कर जाओगे, ठीक है। तो चलो सबसे पहला क्वेश्चन उठाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपको ये रहा। क्वेश्चन जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, ताकि किसी को डिस्टर्बेंस ना हो, किसी को प्रॉब्लम ना हो। फटाफट आपको बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस, ठीक है, इंटरनेशनल डांस डे कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 29 अप्रैल। जिसको भी आंसर आता है नीचे कमेंट जर-, करके जरूर आंसर करें, और जिनको नहीं आता है वो भी नीचे कमेंट जरूर करें, ट्राई करें कि क्या आंसर हो सकता है। आपको पूरे 50 में 31 नंबर लाने हैं। कितने नंबर? 31 नंबर लाने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, डॉक्टर सीवी रमन को किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? बताइए फटाफट, क्या होगा इसका आंसर? डॉक्टर सीवी रमन को चंद्रशेखर वेंकट रमन पूरा नाम है इनका। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 1930, 1930 में इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किसे? सीवी रमन को। क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे, बताइए भारत रत्न पाने, पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। First Indian to receive Bharat Ratna award. Right answer इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा डॉक्टर एस राधाकृष्णन जो है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इन्हें भारत रत्न दिया गया था। क्लियर है, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन बढ़ेंगे, फटाफट देखेंगे, टोटल 50 क्वेश्चन हैं। अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? वीडियो को सबसे पहले लाइक और शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए या Indian Navy A R, S S R, A A और एम आर की तैयारी करना चाहते हैं, साथ ही साथ अगर आप एयरफोर्स ग्रुप एक्स और वाई की तैयारी करना चाहते हैं तो नीचे दिया हुआ हमारा व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप का नंबर, आप इस पर मैसेज करके मात्र सौ रुपये का फीस होता है। कितने रुपए का? मात्र सौ रुपये का फीस होता है। आप ग्रुप ज्वाइन करके पूरा का पूरा पीडीएफ ले सकते हैं और पूरी तैयारी कर सकते हैं। तो जल्दी करिए क्योंकि एग्जाम बहुत नज़दीक आ रहा है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर चार का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कृष्णा नदी पर बना हुआ अलमाटी बांध। ठीक है, तो मैंने क्या क्या कोर्सेज बताए। अगर आप Navy का tradesman, SSR, MR, AA और एयरफोर्स का ग्रुप एक्स और वाई का अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो मात्र सौ रुपये का फीस होता है। नीचे दिए हुए नंबर पे आपको मैसेज करके ग्रुप ज्वाइन करना है, पूरा का पूरा पीडीएफ और नोट्स आपको ले लेना है और तैयारी करनी है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय संगीत निर्देशक कौन है? म्यूजिक डायरेक्टर, सभी को पता होना चाहिए। चलिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ए आर रहमान को सबसे पहले, वो पहले म्यूजिक डायरेक्टर जिन्हें ऑस्कर अवार्ड मिला था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है क्वेश्चन? रूसी क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वर्ष 1917 में। 1917 में रूसी क्रांति की शुरुआत हुई थी, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय गान वंदे मातरम के रचयिता कौन है? बच्चों वाला क्वेश्चन है एकदम, कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है बच्चों वाला। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम गीत जो लिखा था राष्ट्रीय गान। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, you, Europe का मरीज किसे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में है ताकि जो इंग्लिश मीडियम का उनको तकलीफ ना हो, प्रॉब्लम ना हो। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तुर्की। यूरोप का मरीज यानी पेशेंट ऑफ यूरोप किसे कहा जाता है? तुर्की को कहा जाता है, तुर्क को। नेक्स्ट, भारत का लौह पुरुष के नाम से कौन जाने जाते हैं? सभी को पता होना चाहिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बेहतरीन क्वेश्चन। भारत के लौह पुरुष के नाम से कौन जाने जाते हैं? सभी को पता है। Right answer option number C, Sardar Patel को भारत का लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। और भारत के आ, मिसाइल मैन के नाम से किसे जाना जाता है? कौन बताएगा? भारत के मिसाइल मैन के नाम से डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को जाना जाता है, याद रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, वर्तमान समय में डब्ल्यूटीओ के कितने सदस्य हैं, सदस्य देश हैं? चलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहले इसका आंसर जानेंगे फिर इसके बारे में डिटेल जानेंगे। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एक सौ चौंसठ देश जो है डब्ल्यूटीओ के टोटल मेंबर है। क्लियर है। देखो डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड, याद रख लेना, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। क्लियर है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन मतलब डब्ल्यूटीओ। इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी जेनेवा में। मतलब इसका हेडक्वार्टर अगर आपके एग्जाम में पूछ दे मुख्यालय कहाँ है तो जेनेवा में है। और ये कब स्थापित की गई थी? तो 1995 में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, और वर्तमान में इसके एक सौ चौंसठ देश जो है सदस्य है, कंट्री, जिसमें इंडिया भी है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 11, निम्न में से कौन सा देश मित्र राष्ट्रों में शामिल था?
अच्छा क्वेश्चन है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सारे। इंग्लैंड, जापान और अमेरिका, ये चार जो है मित्र मित्र राष्ट्रों में आते हैं हमारे। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर बारह, टोटल इकतीस सही करने हैं आप सभी को। ऑनेस्टली बताना नीचे कमेंट करके लास्ट में कि आपने पचास में कितने सही किए हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? बेहतरीन क्वेश्चन, स्टैटिक जी का क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मदन मोहन मालवीय ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, हड़प्पा नगर की खोज किसने की थी? सभी को पता है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दयाराम साहनी ने हड़प्पा नगर की खोज की थी। बेहतरीन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, करो या मरो का नारा किसने दिया? बच्चों वाला क्वेश्चन है। करो या नारा, करो या मरो का नारा सभी को पता है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, महात्मा गांधी ने दिया था। अगला क्वेश्चन, कौन बीजिंग ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है? बताइए। बेहतरीन क्वेश्चन, करंट का क्वेश्चन है। ओलंपिक 2018 में बीजिंग ओलंपिक में किसने गोल्ड मेडल जीता था? 15 का राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अभिनव बिंद्रा। अभिनव बिंद्रा ने 2018 में बीजिंग ओलंपिक में, 2008 में बीजिंग ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था। बेहतरीन क्वेश्चन। चलिए, महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ किस वर्ष में किया गया था? बेहतरीन question, quit India movement, history का क्वेश्चन है। अगर आपको मैथ और रीजनिंग भी चाहिए, मैथ और रीजनिंग का भी सेट चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स भर दो मैथ और रीजनिंग लिख लिख के, तो आपके लिए मैथ और रीजनिंग की क्लासेस जरूर लाया जाएगा। तो फटाफट करना आप सभी को, अगर मैथ रीजनिंग चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिख के भर दो मैथ और रीजनिंग, जल्द से जल्द सेट लाया जाएगा। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट किया था, महात्मा गांधी जी द्वारा किया गया था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत का सबसे पहला समाचार समाचार पत्र कौन सा है? सभी को पता होना चाहिए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बंगाल गैजेट। बंगाल गैजेट जो है भारत का सबसे पहला समाचार समाचार पत्र था। क्लियर है। ओणम त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? फेस्टिवल से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम्स में। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केरल का प्रमुख त्यौहार माना जाता है ओणम। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन। प्रथम विश्व युद्ध विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? बच्चों वाला क्वेश्चन है, जल्दी बताएंगे। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 1914 में हुआ था। चलिए, संविधान सभा के पहले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? अस्थायी पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पॉलिटी का क्वेश्चन है ये।
चलिए बहुत बढ़िया, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे ये संविधान सभा के पहले अस्थायी सदस्य अध्यक्ष अध्यक्ष थे, ठीक, क्लियर है। उसके बाद किसे बनाया गया? अस्थायी रूप से उनको बनाया गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, ठीक है, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन, जर्मनी का एकीकरण किस युद्ध के पश्चात हुआ? After which war did the unification of Germany take place? Twenty first right answer इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। प्रसा फ्रांस युद्ध के बाद जो है जर्मनी का एकीकरण हुआ था। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है? बहुत बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस। वीडियो को जितना हो सके लाइक जरूर करें और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। लाइक और शेयर से हमें मोटिवेशन मिलती है ऐसे वीडियो बनाने की, और आपके लिए ऐसे वीडियो डेली रहेंगे। बस आपको क्या करना है, लाइक और शेयर करना है, क्योंकि बिल्कुल फ्री होता है। और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। ट्वेंटी टू का right answer option number C हो जाएगा, बारह। राष्ट्रपति जो है राज्यसभा में बारह सदस्यों को नामित किया जाता है, किया कर सकता है, क्लियर है। चलो अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर तेईस। हमारा राष्ट्रीय ध्वज में स्थित चक्र किस बात का प्रतिनिधित्व करता है? राष्ट्रीय ध्वज में जो चक्र होता है वो ऑप्शन नंबर बी सत्य का प्रतीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, चलिए आकार आकार के संदर्भ में मंगल का हमारे सौरमंडल में कौन सा स्थान है? उसके साइज के हिसाब से मंगल जो मार्स है सौरमंडल में कौन सा स्थान है? ट्वेंटी फोर का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, सातवां स्थान है, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंद महासागर की सबसे गहरी खाई कौन सी है? The deepest trench of the Indian Ocean. बेहतरीन क्वेश्चन आपका ये हो गया ज्योग्राफी से। ट्वेंटी फाइव का right answer option number A, Java trench. Java खाई जो है हिंद महासागर में सबसे गहरी खाई है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है कौन? सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है? Right answer option number A, sorry option number B, carbohydrate. Carbohydrate क्या करता है? हमारे शरीर में सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करता है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? सभी को पता है, जांघ की हड्डी, जिसका नाम है ऑप्शन नंबर ए फीमर, ठीक है। फीमर हड्डी जो है मनुष्य की जो जांघ की हड्डी होती है उसमें पाई जाती है फीमर हड्डी, बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे छोटी अगर पूछ देता, अगर सबसे छोटी हड्डी बने तो कान की हड्डी होती है और उसका नाम है स्टेपिस। क्या नाम है? स्टेपिस। ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, क्लियर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, स्थितिक ऊर्जा का सूत्र बताइए, यानी पोटेंशियल एनर्जी।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये साइंस का क्वेश्चन है, option number C, M G H, M D H नहीं एम जी एच, ये हो गया आपका पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला। क्लियर है। और अगर गतिज ऊर्जा का पूछ देता यानी आपका काइनेटिक एनर्जी का, तो हाफ एम वी स्क्वायर पहला ऑप्शन, इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्राणियों का कौन सा समूह असमतापी प्राणियों से संबंधित है? Which of the following sets of animals belong to cold blooded animals? Cold blooded animals कौन कौन से हैं इसमें बताना आप सभी को। देखिए आमतौर पर जो जमीन के अंदर या पानी के अंदर रहते हैं वो होते हैं कोल्ड ब्लडेड, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा, फिश, फ्रॉग और अर्थवॉर्म, इनका जो है खून ठंडा होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस, कोशिका की शक्ति का भंडार, पावर हाउस किसे कहते हैं? सेल का पावर हाउस। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो शेयर भी जरूर करें। ये आपसे रिक्वेस्ट है, ये बिल्कुल फ्री है, आप लोग लाइक और शेयर बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। जिनको ग्रुप ज्वाइन करना है, जिनको तैयारी करनी है, नीचे दिया हमारा व्हाट्सअप स्टडी ग्रुप का नंबर, आप मैसेज करके हंड्रेड रुपीज़ फीस पे करके आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम बहुत ही करीब है। थर्टी का right answer option number C, mitochondria, ठीक है। पावर हाउस ऑफ सेल किसको कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। ऊर्जा का आ, शक्ति जो है, शक्ति भंडार इसी के कहते हैं, ठीक है। याद रहेगा क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ से एनर्जी रिलीज होती है। जो एनर्जी रिलीज होती है कौन से फॉर्म में रिलीज होती है, तो एटीपी के फॉर्म में रिलीज होती है, ठीक है। एनर्जी करेंसी बोलते हैं जिसे, एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्लियर है, इतना पॉइंट आपको याद रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अमोनिया क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है? अमोनियम क्लोराइड, ठीक है, अमोनियम क्लोराइड का फॉर्म सभी को पता होना चाहिए, केमिस्ट्री क्वेश्चन है। Option number B N H four C L ammonium chloride का फॉर्मूला होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आरबीसी का मतलब क्या होता है? बायोलॉजी से क्वेश्चन है, इसीलिए मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे जनरल नॉलेज, जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस। और ये जो मैं सेट करा रहा हूँ सेट वन है, इसके नेक्स्ट वीडियो भी आएगा। बस आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना है। और ये सिर्फ ना बल्कि आपके Navy के लिए, हालांकि आपका Air Force के लिए और NDA के लिए भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो को शेयर जरूर कर देना जो लोग भी आपके दोस्त तैयारी कर रहे हैं उनको। थर्टी टू का right answer option number A हो जाएगा, रेड ब्लड कार्पसल्स जो है आरबीसी का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। आरबीसी के कारण ही क्या हमारा खून का रंग लाल होता है। क्यों होता है? क्योंकि आरबीसी में आयरन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? आयरन पाया जाता है। तो ये चार पांच पॉइंट आपको याद रखना पड़ेगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, विभवांतर मापक यंत्र क्या है? हम लोग जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कैसे मापते हैं?
सभी को पता होना चाहिए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। वोल्ट मीटर द्वारा हम लोग पोटेंशियल मापते हैं। क्या मापते हैं? पोटेंशियल डिफरेंस मापते हैं। क्लियर है? एमीटर से क्या मापते हैं? एमीटर से हम लोग करंट मापते हैं। ड्राई सेल तो आपको पता ही है, सेल होता है ड्राई सेल। लैक्टोमीटर से क्या मापते हैं? लैक्टोमीटर से लैक्टिक एसिड मापते हैं। क्या मापते हैं? लैक्टिक एसिड मापते हैं। ठीक है, चलो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। दूध में क्या क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पूछा है कि दूध में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो दूध में पाया जाता है लैक्टिक एसिड। और ये कैसे मापते हैं? वो लैक्टोमीटर द्वारा मापते हैं। याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर 34, न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? बच्चों वाला क्वेश्चन, जल्दी बताएंगे। अच्छा क्वेश्चन है। Correct answer option number A हो जाएगा, ब्राउन ने। न्यूक्लियस की खोज यानी केंद्र की खोज सर्वप्रथम ब्राउन ने की थी। याद रहेगा। Next question, question number 35, वनस्पति जगत का अध्ययन करने वाला विज्ञान कहलाता है। कौन सा विज्ञान कहलाता है बताइए? विज्ञान की कौन सी शाखा में इसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर, बोटेनी। बोटेनी मतलब क्या होता है? Study of plant life. Clear है? अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? जो कैप्सूल होते हैं वो किस चीज़ का बना होता है? Right answer option number A, starch का बना होता है। ठीक है, किसका बना होता है? स्टार्च का बना होता है। अगला question, which metal is found maximum on earth? पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा कौन सा धातु पाया जाता है? Right answer option number D, aluminium पाया जाता है। क्लियर है? चलिए अगला question, lens curve inward is called. अंदर की तरफ घुमावदार लेंस को क्या कहते हैं? Right answer option number B, concave यानी अवतल लेंस कहते हैं। क्लियर है? अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, एक मछली सांस लेने के लिए इसका इस्तेमाल करती हैं। किस चीज़ का इस्तेमाल करती हैं मछलियाँ? सभी को पता है, ऑप्शन नंबर बी, गिल्स यानी फेफड़े, गलफड़े का यूज करती हैं, गिल्स। क्वेश्चन नंबर 40, जल्दी जल्दी बताना आप सभी को। टोटल 50 में आपको 31 सही करने हैं, तो आप समझ लेना नेवी का इस बार का ट्रेड्समैन एग्जाम आप क्लियर कर लोगे, क्रैक कर लोगे। ठीक है, तो डेली सेट लगाना है और सेट कब आ जाएगा? रोज रात को 8 बजे, रोज रात को 8 बजे सेट आएगा आपके लिए, तो जरूर लगाए सेट। निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? केमिकल चेंज का एग्जाम्पल देना आप सभी को। बेहतरीन question. Right answer option number B. देखो यहाँ पे मेल्टिंग ऑफ आयरन, देखो ये क्या रासायनिक चेंज नहीं है, क्योंकि अगर जो लोहे पिघला रहे हो उस लोहे को अगर हम लोग किसी पात्र में इकट्ठा करके उसको ठंडा करें तो फिर से हमें वो लोहा मिल जाता है। लेकिन रस्टिंग ऑफ आयरन से क्या होता है, एक बार जंग लग गया तो फिर आप पहले वाला स्टेट नहीं मिल पाएगा उनको। लोहे का मुड़ना, अगर कोई लोहा आप मोड़ते हो तो फिर उसको सीधा भी किया जा सकता है। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Option number B, rusting of iron, लोहे में जंग लगना जो है एक रासायनिक परिवर्तन है। क्वेश्चन नंबर 41, शहद में क्या पाया जाता है? हनी में मुख्यतः क्या पाया जाता है?
याद रखना शहद में ऑप्शन नंबर बी फैट पाया जाता है, हनी में फैट पाया जाता है। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 42, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होता है, कहाँ होता है, किसके रूप में संग्रह होता है? 42 का right answer option number A, glycogen के रूप में यह क्या होता है, रीएक्यूमुलेट होता है, यानी पुनः संग्रह होता है ह्यूमन बॉडी में। अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? सभी को पता है, अभी मैंने कराया हुआ है, अभी मैंने बताया कि कार्बोहाइड्रेट में सबसे ज़्यादा एनर्जी मिलती है हमें, ठीक है, carbohydrate option number B. Next question, कुत्ते के काटने से जिस जीवाणु के द्वारा घात रोग उत्पन्न होता है क्या कहलाता है? वो कौन सा रोग है? कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? आप सभी को पता है जब कुत्ता काटता है तो उस पेशेंट को पानी से डर लगता है, तो यानी हाइड्रोफोबिया, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाइड्रोफोबिया में मनुष्य को पानी से डर लगता है। सार्स क्या है बताइए, S A R S, SARS क्या है? Right answer option number B, SARS एक वायरल डिजीज है, ठीक है, विषाणु जनित रोग है, ये एक वायरस है जिसकी वजह से यह सार्स रोग होता है। क्लियर है। अच्छा क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है। मिसल्स जिसको बोलते हैं वह किसकी वजह से होता है? 46 करेक्ट आंसर ऑप्शन बस, ये भी एक वायरल डिजीज है, वायरस के कारण जो मिसल्स रोग होते हैं। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 47, चलिए यहाँ से कुछ दो तीन ठो मैथ के क्वेश्चन मैंने लाए हुए हैं, तो जरूर देखना। बताइए अगर आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आ गया कि 1 से 60 तक की प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा, तो हमेशा एक फॉर्मूला याद रखना है कि जब भी इस तरह क्वेश्चन दे तो n plus one divided by two ये होता है उसका आंसर, ठीक है। औसत अगर पूछ दिया तो डिवाइडेड बाई टू। एन क्या है, टोटल नंबर कितने, एक से साठ, तो साठ नंबर है, साठ प्लस एक, इकसठ बट्टा में दो, तो यहाँ पे साढ़े तीस आ जाएगा, three thirty point five zero. Right answer option number D हो जाएगा। क्लियर है, याद रहेगा, तो ये फॉर्मूला आप देख लेना। अगला क्वेश्चन मैथ का देख लेंगे कि कोई रेलगाड़ी है 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है, तो 6 सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी। बच्चों वाला क्वेश्चन है एकदम। सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे कि ये जो है किलोमीटर प्रति घंटा में दिया हुआ है और आंसर जो आया देखो यहाँ पे मीटर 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 दिया है। इसका मतलब क्या है, ये किलोमीटर प्रति घंटा को हम लोग मीटर प्रति सेकंड में बदलना पड़ेगा, ठीक है। तो मीटर प्रति सेकंड बनाने के लिए सबसे पहले 45 को हम लोग गुना पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे बता दे रहा हूँ, देखिए यहाँ पे तो चाल बराबर क्या, दूरी बटा समय आप सभी को पता है, तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल गुने समय। दूरी चाल कितना दिया 45, और इसको हम लोग मीटर प्रति सेकंड बनाने के लिए पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। कैसे क्यों करते हैं इसको, बेसिक सा चीज़ें हम बता रहे हैं। ये 45 किलोमीटर ना, किलोमीटर को मीटर बनाने के लिए 1000 मीटर होता है, और आपका घंटा से सेकंड बनाने के लिए एक घंटा में 360 सेकंड, 3600 सेकंड होते हैं, है ना। तो इसको अगर हम लोग काटेंगे तो पाँच बटा अठारह आएगा, तो पैंतालीस गुने पाँच बटा अठारह, और वहाँ पे समय दे दिया हुआ था तो छः छः सेकंड, तो यहाँ से अगर हम लोग काटेंगे तो 75 आएगा। कितना आएगा, 75 मीटर। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर, ऑप्शन दिखा देता हूँ, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आ जाएगा सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
पचहत्तर मीटर इसका आंसर आएगा। क्लियर है? चलिए तो याद रख लेना, हमेशा यूनिट कन्वर्ट कर लेना। 180 डिग्री कोण का मान रेडियन में क्या होता है? अच्छा क्वेश्चन है ये, हमेशा याद रखना। पाई का जो वैल्यू होता है ना, पाई बराबर होता है वन पाई बराबर होता है 180 डिग्री, ठीक है, यानी 180 डिग्री का वैल्यू कितना गया, पाई आ जाएगा, याद रहेगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन आज का, बताइए, ये क्वेश्चन आपके लिए है, बताइए क्या होगा। X cube minus eight y cube का गुणनखंड पूछा हुआ है यहाँ पे, इसका मतलब क्या है, इस इन सबको मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में रख देंगे तो आंसर आ जाएगा। अगर आप देख सकते हैं तो ये जो है a cube minus b cube का फॉर्मूला बन जाएगा। तो ए की जगह पे यहाँ पे एक्स क्यूब हो गया, a cube minus b cube यानी टू का क्यूब, क्लियर है, दो का क्यूब आठ हो जाता है। तो फॉर्मूला क्या हम लोग जानते हैं, एक्स माइनस टू है मतलब a minus b, a square plus a b यानी two x y plus b square यानी y square, four y square, क्योंकि बी की जगह टू है ना, तो फोर वाई स्क्वायर यहाँ पे होगा। क्लियर है? तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर बी मैच कर रहा है, x minus two y into x square plus two x y plus four y square. Clear है? तो फिफ्टी का right answer option number B हो जाएगा। तो ये था आज का सेट। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आया ना तो वीडियो को जितना हो सके भाई लाइक जरूर कर दो, बहुत मेहनत लगती है आपके लिए सेट बनाने में। और वीडियो को अपने सारे दोस्तों का शेयर कर दो जो भी Indian Navy के एसएसआर की, ट्रेड्समैन मेट की, एमआर की या एए की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर एयरफोर्स ग्रुप एक्स और वाई की तैयारी कर रहे हैं, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद अगर आपको तैयारी करनी है, सच में अगर आपको Navy में एयरफोर्स में जाने की तमन्ना है, दिल से अगर आप जाना चाहते हैं, अच्छी तैयारी करना चाहते हैं, तो नीचे दिया हुआ व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप का नंबर, उस पर आप मैसेज करिए। मैसेज करने के बाद आपको सौ रुपये प्रति महीने का फीस होता है, इसको आप दे के पूरी की पूरी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, तो बहुत ही कम है। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। Thank you again for watching this video.